नमस्कार, आपका स्वागत है पत्रिका News में। मैं हूं चेतना। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर।
विपक्षी कुछ भी कहें, हम कहते हैं सारे मतभेद भुलाएं। सेना भर्ती में जा रहे युवकों को बोगियों पर जबरन कब्जा, जवानों ने खदेड़ा। 15,000 का इनाम दबोचा। एक ही रात में खेतों से चुराए गए 5 वाटर पंप बरामद। शोक जताने पहुंचे सीएम, पत्नी ने की पीठ में पूजा।
अब खबरें विस्तार से। हम सांस्कृतिक एकता, सामाजिक समरसता के लिए काम कर रहे हैं। नमामि नर्मदे और एकात्म यात्रा का उद्देश्य सामाजिक जन जागरण है।
हाल ही में दिए गए बयानों में मामले में मेरा कहना है कि वे कुछ भी कहें, लेकिन हम कहते हैं सारे मतभेद भुलाएं और साथ आएं, क्योंकि सब अपने हैं। यह बात सीएम शिवराज सिंह चौहान ने एकात्म यात्रा के आयोजन के समापन के समय चर्चा के दौरान कही। उन्होंने कहा कि इस समय पूरे विश्व में आतंक जैसी अनेक समस्याएं हैं। अमेरिका, उत्तर कोरिया में भी समस्या है। इन सब समस्याओं का समाधान आदि गुरु शंकराचार्य के अद्वैतवाद दर्शन में है। ज्ञान, भक्ति और कर्म मार्ग को लेकर चला जाए, बहुत ही समस्याओं का हल निकल जाता है। सीएम ने कहा कि ओमकारेश्वर में स्थापित होने वाली 108 फीट ऊंची प्रतिमा के लिए गांव-गांव में मिट्टी और धातु जाएंगी। प्रतिमा स्थल की नींव में गांवों से आई मिट्टी डाली जाएगी और धातु कलशों को गलाकर आधार बनेगा। बुधवार को फूलबाग मैदान पर आयोजित एकात्म यात्रा और जनसंवाद कार्यक्रम के दौरान हजारों लोगों की मौजूदगी में सीएम ने दर्शन के बारे में बात करते हुए घपले घोटाले करने वालों को नसीहत भी दी। उन्होंने भक्ति के 3 मार्गों में से कर्म मार्ग के बारे में बोलते हुए कहा कि जिसका जो कर्म है वह ईमानदारी से करे तो यह भी भक्ति है।
इंदौर में हुई स्कूल बस दुर्घटना के बाद प्रदेश सरकार ने मानव रहित फिटनेस शाखाएं प्रदेश भर में बनाने का निर्णय लिया है।
देश भर में 51 जिलों की फिटनेस शाखाएं पूर्णतः कंप्यूटरीकृत होंगी। वाहनों के पार्ट्स को कंप्यूटरीकृत की मशीनें स्कैन करेंगी। इसके बाद वाहन की क्षमता अंकित होगी। वाहन की क्षमता के आधार पर ही फिटनेस सर्टिफिकेट परिवहन अफसर जारी करेंगे। प्रदेश सरकार ने परिवहन विभाग की फिटनेस शाखाओं को अपडेट किए जाने की हरी झंडी दे दी है। हालांकि अभी कागजी तौर पर तैयारी चल रही है, लेकिन एक साल में सिस्टम में बदलाव आने की उम्मीद जताई जा रही है।
अब तक फिटनेस शाखा पर कर्मचारियों द्वारा वाहन की फिटनेस को जांचा जाता है। फिटनेस शाखा पर नॉन टेक्निकल कर्मचारी तैनात होने की वजह से हर रोज खानापूर्ति करके फिटनेस सर्टिफिकेट जारी किए जा रहे हैं। यही कारण है कि वह वाहन सड़क पर दौड़ता है और पुलिस या फिर परिवहन विभाग का उड़न दस्ता चेक करता है तो कई खामियां मिलती हैं। ऐसी अव्यवस्था पर रोक लगाने के लिए परिवहन विभाग की फिटनेस शाखा को अपडेट किए जाने का निर्णय लिया गया है। फिटनेस शाखा को अपडेट किए जाने को निजी कंपनियों के टेंडर बुलाए जाएंगे। यह प्रक्रिया आगामी 10 से 8 महीने से शुरू हो जाएगी।
गुना में सेना भर्ती के लिए जा रहे युवकों ने भिंड इंदौर इंटरसिटी एक्सप्रेस के बोगियों पर कब्जा कर हंगामा कर दिया।
ट्रेन बुधवार को भिंड से ग्वालियर आई थी, जिसमें भिंड से सेना भर्ती के लिए युवकों ने आरक्षित बोगियों पर कब्जा कर लिया। ग्वालियर आने से पहले ही डिप्टी एसएस और जीआरपी आरपीएफ को युवकों के कब्जे की सूचना आ गई थी, जिस पर प्लेटफॉर्म 4 पर जवानों की छावनी के रूप में घेराबंदी कर दी, जिसे देख भर्ती में जा रहे युवकों ने हंगामा कर दिया। ग्वालियर आते ही ट्रेन के S7 और S9 के साथ अन्य बोगियों में भर्ती के लिए जा रहे युवकों ने बोगी के गेट बंद कर दिए। जैसे तैसे बोगी में रिजर्वेशन वाले यात्री सीट पर पहुंचे तो वहां सीटों पर युवक डटे हुए थे। हरकत में आए आरपीएफ ने युवकों को बोगी से खदेड़ दिया और पूरी बोगी खाली करा दी। इसके बाद रिजर्वेशन वाले यात्री सीटों पर बैठ सके।
दोस्ती करोगी तो फायदे में रहोगी, कॉलेज में कोई नहीं टोकेगा, पास होने की चिंता मत करो। नर्सिंग छात्र संगठन के नेता भूपेंद्र गुर्जर ने दिल्ली से नर्सिंग की पढ़ाई करने आई छात्रा पर टेरर जमा कर उसके साथ दुष्कर्म कर दिया।
छात्रा ने पुलिस को बताया, रविवार को मुलाकात के बहाने डीडी मॉल बुलाकर भूपेंद्र उसे नीलंबाकार की गोठ में कमरे पर ले गया। वहां रात भर दुष्कर्म कर सुबह धमकाया। भाजपा के कद्दावर नेता और उनके बेटे से याराना है, इसलिए मुंह खोलने से कोई फायदा नहीं है। डरकर वह दिल्ली लौट आई। बुधवार को पिता के साथ आकर पुलिस को घटना बताई। कंबू टीआई महेश शर्मा ने बताया, छात्रा के पिता दिल्ली में जनरल स्टोर कारोबारी हैं। छात्रा अकेले वहां पढ़ती थी। आरोपी भूपेंद्र पुत्र गिरिराज गुर्जर निवासी इरादतन नगर आगरा नर्सिंग छात्र संगठन का अध्यक्ष बताया गया है। उस पर दुष्कर्म का केस दर्ज किया। लमकार की गोट में दबिश दी तो पता चला कि भूपेंद्र मनाली गया है। उसके पड़ोसियों से पता चला है भूपेंद्र के घर कई छात्राओं का आना जाना रहता है। छात्रा के पिता ने कहा, भूपेंद्र ने बेटी की जिंदगी बर्बाद कर दी, बेटी की जान को खतरा हो सकता है, उसे वापस घर ले जाएंगे।
रेस्टोरेंट पर खाने का पार्सल बुक कर ठग ने कैशियर से पेटीएम का OTP पूछकर खाते से 67,00,600 रुपए चुरा लिए। 2 दिन तक ठग खाते से रकम चुराता रहा। मंगलवार को अकाउंटेंट ने खाता डिटेल देखी तो ठगी पता चली।
स्टेट साइबर सेल ने बताया, परम फूड के खाते से ठगों ने पैसा चोरी किया है। ठग ने रेस्टोरेंट पर 5 जनवरी को फोन कर 4,500 रुपए का ऑर्डर बुक किया। ठग ने कैशियर से कहा, वह पार्सल तैयार करवा दो, भुगतान पेटीएम करूंगा, पार्सल किसी से मंगवा लूंगा। कैशियर भांप नहीं सका फोन करने वाला ठग है। कुछ देर बाद ठग ने फिर फोन कर कहा, पेटीएम से भुगतान कर दिया है, लेकिन सर्वर में परेशानी हो रही है, पेटीएम का OTP बता दो जिससे पता चले कि भुगतान हो गया है। कैशियर ने बातों में OTP बता दिया। कुछ ही देर में रेस्टोरेंट के पेटीएम खाते से 3 बार में 14,800 रुपए चोरी किए। फिर दूसरे दिन 52,800 रुपए चुराए। ठग ने दोनों वारदातें दोपहर के वक्त की। उस वक्त की रेस्टोरेंट के काउंटर पर स्टाफ की बदली होती है। आशंका है ठग को रेस्टोरेंट के बारे में जानकारी रहती है। राज्य साइबर सेल के एसपी सुधीर अग्रवाल का कहना है, मामले को इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है।
मौ थाना अंतर्गत ग्राम जितरवई में एक 37 वर्षीय मूक बधिर महिला पर उसके ससुरालजनों ने प्रताड़ित कर न केवल पथराव कर दिया।
महिला पर उसके ससुराली जनों ने प्रताड़ित कर न केवल पथराव कर दिया, गला दबाकर जान से मारने का भी प्रयास किया। महिला को गंभीर रूप से घायल अवस्था में जिला अस्पताल के ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया है। महिला के पति ने अपने ही परिवारजनों पर आरोप लगाते हुए पुलिस को शिकायत की है। बैजनाथ जाटव निवासी जितरवई ने पुलिस को दिए आवेदन में बताया कि उसकी पत्नी शारदा देवी दिव्यांग है। उसके घर वाले नहीं चाहते कि वह उसके साथ रहे। उसकी पत्नी से उसे 2 बच्चे भी हैं जिनका वही लालन पालन कर रही है। बैजनाथ के मुताबिक 8 जनवरी को शाम जब वह घर पर मौजूद नहीं था, तभी उसकी पत्नी पर ऊपरी असर बताकर गोपाल, सपना व पवन के शारदा पर पथराव कर दिया। इतना ही नहीं, घायल होने के बाद उसका गला दबाकर मारने की प्रयास भी किया। पड़ोसियों ने जब उसकी चीख सुनी तो वे उसे बचाने के लिए दौड़ पड़े। महिला को घायल अवस्था में जिला अस्पताल में दाखिल कराया गया। उधर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है।
कलेक्टर डॉक्टर इलिया राजा टी ने बुधवार को यहां संपन्न हुई टीएल बैठक में जिला चिकित्सालय के कार्यों का विभागीय अधिकारियों के माध्यम से मूल्यांकन कराने का निर्णय लिया है।
इसमें अपर कलेक्टर मंडला KL Meena एवं डिप्टी कलेक्टर जितेंद्र पटेल तथा SDM Bhind Santosh Tiwari, Ater SDM Anil Banwaria, Lahar SDM MK Sharma, Gohad SDM doctor Yunus Khan, महाप्रबंधक विद्युत company Rajiv Gupta, CMHO doctor JPS Kushwaha, कार्यक्रम अधिकारी महिला बाल विकास रामनिवास बुधौलिया, जिला सशक्तिकरण अधिकारी MS Amb, महाप्रबंधक उद्योग अनूप चौबे, LDM Sudhir Kumar, जिला पेंशन एवं कोषालय अधिकारी GK Batham, DEO SN Tiwari एवं विभिन्न विभागों के अन्य कार्यालय मुख्य CEO जनपद उपस्थित थे। कलेक्टर ने कहा कि क्वालिटी मैनेजर की दिशा में जिला चिकित्सालय के वार्डों को 8 भागों में विभाजित किया जाकर विभिन्न विभागों के अधिकारियों का कार्य का मूल्यांकन कराया जाएगा। साथ ही पॉइंट वार वार्डों में जायजा लिया जाकर क्वालिटी मैनेजमेंट की व्यवस्था को देखा जाएगा। इसी प्रकार जिला चिकित्सालय में पदस्थ चिकित्सकों के कार्य की कार्य पद्धति का आंकलन कराया जाएगा। उन्होंने कहा कि गोहद और मेहगांव के पूर्व SDM के माध्यम से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों को काफी प्रभावित बनाया जा चुका है व स्वच्छता की दिशा में आवश्यक कदम उठाए जाकर समुचित सुविधाएं देने के प्रयास किए थे।
जिले भर में आवारा पशुओं, नील गायों ने पिछले 2 साल में किसानों की हजारों बीघा फसल बर्बाद कर दी। वर्तमान में स्थिति और भयावह हो गई है।
इस समस्या को लेकर संयुक्त किसान संघर्ष मोर्चा जिला मुरैना ने बुधवार को सत्याग्रह किया। नेहरू पार्क में धरना दिया। रैली के रूप में कलेक्ट्रेट पहुंचे, वहां कलेक्ट्रेट का घेराव किया। समस्या का समाधान को लेकर प्रशासन को ज्ञापन दिया। नेहरू पार्क में धरना स्थल पर सभा को संबोधित करते हुए मध्य प्रदेश किसान सभा के जिलाध्यक्ष रामनिवास शर्मा ने कहा कि खेती की सुरक्षा हेतु ऐसी भीषण सर्दी में किसानों को खेतों पर पहरा देना पड़ रहा है। खेतों की सुरक्षा के साथ किसानों की सहजदगी को खतरा बढ़ गया है। वे आवारा पशु कब किस पर हमला कर दे कहा नहीं जा सकता। अभी तक गौवंश में हमले की कई किसान चोटिल हो चुके हैं। वहीं किसानों की भैंस व गाय के दूध की कीमत गिर गई। शासन व प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रहा कि सीटू नेता श्री कृष्ण यादव ने कहा कि ओले बारिश आदि से अभी तक किसानों की फसल बर्बाद होती रही है। अब गौवंश का भारी आतंक है। जिले भर में किसान की फसल बर्बाद हो रही है। करोड़ों रुपए खर्च कर पंचायत स्तर पर गौशालाएं निर्माण की गई हैं, लेकिन उनमें आवारा गौवंश को नहीं रखा जा रहा है, इसलिए फसल बर्बाद हो रही है। संयुक्त किसान संघर्ष मोर्चा में शामिल भारतीय ग्रामीण समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रवि शर्मा, मध्य प्रदेश किसान सभा के जिला अध्यक्ष रामनिवास शर्मा, किसान संघर्ष समिति के अध्यक्ष रामविलास शर्मा, जनता दल यूके के जिला अध्यक्ष लोकेंद्र शर्मा, राष्ट्रीय समानता दल के जिला अध्यक्ष भागीरथ कुशवाहा, सीटू नेता श्रीकृष्ण यादव ने धरना को संबोधित किया।
हत्या का प्रयास, डकैती और बलवा जैसे गंभीर आरोप में पिछले 2 साल से फरार चल रहे एक बदमाश को सिविल लाइन थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
उसे वन अमले पर फायरिंग के मामले में नामजद किया था। इस मामले में सीबीआई अब तक 2 चार्जशीट पेश कर चुकी है। टीआई अजय चरना ने बताया कि 2 साल पहले अवैध रेत खनन के खिलाफ कार्रवाई करने पहुंचे वन अमले पर फायरिंग की थी। इस दौरान एक फॉरेस्ट गार्ड गोली लगने से घायल हुआ था। इस मामले में नामजद आरोपियों में से एक देवेंद्र उर्फ दीपू गुर्जर निवासी पचोखरा थाना सराय छोला अब तक फरार चल रहा था। उसकी गिरफ्तारी पर 15,000 रुपए का इनाम घोषित किया गया था। इस मामले की जांच सीबीआई को सौंपी गई थी। वह इस सिलसिले में 2 दर्जन सीट भी दाखिल कर चुकी है। पुलिस को बीती रात दीपू के गांव में ठहरे होने की सूचना मिली, जिसके आधार पर दबिश देकर उसे गिरफ्तार कर लिया गया।
खेतों से डीजल इंजन वाटर पंप चुराने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश सिविल लाइन थाना पुलिस ने किया है।
गिरोह के एक सदस्य को पुलिस ने उस वक्त गिरफ्तार किया जब वह अपने साथियों सहित एक पंप को बेचने के लिए जा रहा था। उसकी निशानदेही पर 5 डीजल पंप बरामद किए गए हैं, जो उन्होंने एक ही रात में सबलगढ़ क्षेत्र से चुराए थे। TI civil line Ajay Channa ने बताया कि मंगलवार को देर शाम सूचना मिली कि कुछ लोग चोरी का डीजल इंजन वाटर पंप बेचने के लिए लश्करीपुरा स्थित कबाड़ की दुकान पर जा रहे हैं। लिहाजा पुलिस की टीम ने बांसी नगर की पुलिया से कुछ आगे चोरों को घेर कर उनसे एक को धर दबोचा। हालांकि 2 अन्य चोर अंधेरे का लाभ उठाकर भाग निकले। जिस वाटर पंप को बेचने के लिए ले जा रहा था उसे भी मौके से जब्त किया गया। पकड़े गए चोर की पहचान मनीष पुत्र सुल्तान सिंह सिकरवार निवासी पछेका कैलारस के रूप में हुई। उसकी निशानदेही पर पुलिस ने रात में ही पंप और वाटर पंप बरामद किए। ये सभी वाटर पंप 8 जनवरी की रात सबलगढ़ में नहर के किनारे खेतों से चुराए गए थे। पूछताछ के दौरान मनीष ने बताया कि चोरी की वारदात को चचेड़ी निवासी धर्मवीर सिकरवार, सत्येंद्र सिकरवार, सबलगढ़ निवासी हल्के कुशवाहा, मुरैना निवासी बनवारी कुशवाहा, माखन कुशवाहा तथा सिंधिया कुशवाहा ने मिलकर अंजाम दिया था। टीआई अजय चन्ना ने बताया कि इस मामले को ट्रेस करने में सिहोनिया थाना प्रभारी भूमिका दुबे व उनकी टीम का भी योगदान रहा।
कांग्रेस ने बुधवार को किसानों की समस्याओं को लेकर प्रदर्शन किया। कांग्रेस ने किसानों को मुआवजा वितरण किए जाने सहित बिजली बिल माफ किए जाने सहित अन्य मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन राज्यपाल के नाम डिप्टी कलेक्टर मनोज प्रजापति को सौंपा गया।
किसानों की समस्याओं को लेकर बुधवार को कांग्रेस वरिष्ठ जिला उपाध्यक्ष मुरारी गुप्ता के नेतृत्व में प्रदर्शन किया गया। कांग्रेस नेता राजगढ़ चौराहा से रैली के रूप में कलेक्ट्रेट पहुंचे। नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट पहुंचे कांग्रेस नेताओं ने कलेक्ट्रेट पर भी नारेबाजी कर किसानों के हित में ज्ञापन सौंपा। कांग्रेस द्वारा सौंपे गए ज्ञापन में फसलों को हुए नुकसान के संबंध में मुआवजा बीमा राशि दिलाए जाने, सोसाइटी से सस्ती दर पर खाद दिलाने, बैंकों का कर्ज माफ करने, आवारा पशुओं का स्थायी समाधान करने, नामांतरण में हो रहे भ्रष्टाचार पर रोक लगाने, अवैध रेत उत्खनन रोकने, जिगना थाने में चक्काजाम करने वाले लोगों पर दर्ज मामला वापस लिए जाने, रड़ तोड़ने हो रही मनमानी को रोकने, रड़ टूटने से प्रभावित होने वाले लोगों को बाजार मूल्य पर मुआवजा दिलाने सहित अन्य मांगें की गई हैं।
आरएसएस कार्यकर्ता और वरिष्ठ समाजसेवी ब्रजकिशोर लिटोरिया के निधन पर प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भांडेर के खाई बाजार स्थित उनके निवास पर पहुंचकर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की।
वयोवृद्ध आरएसएस कार्यकर्ता व वरिष्ठ समाजसेवी ब्रजकिशोर लिटोरिया के निधन पर प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भांडेर में खाई बाजार स्थित उनके निवास पर पहुंचकर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। चौहान उस वक्त बेहद भावुक हो गए जब लिटोरिया की पोती ने उनसे सुबकते हुए पूछा, आप पहले क्यों नहीं आए? उसने सीएम से सिसकते हुए कहा कि आप पहले आ जाते तो दादाजी बहुत खुश होते। सीएम करीब 1 घंटे तक लिटोरिया के परिवार के साथ रहे। शासकीय विमान से करीब 2 बजे दतिया हवाई पट्टी पर उतरे। चंबल जोन के IG Umesh Joga, DI Anil Sharma, collector Madan Kumar व एसपी मयंक अवस्थी व भाजपा के कार्यकर्ताओं ने उनकी अगवानी की। उनके साथ पत्नी साधना सिंह, प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम के उपाध्यक्ष अवधेश नायक व भाजपा जिला अध्यक्ष विक्रम बुंदेला साथ थे। औपचारिक मुलाकात के बाद वे तत्काल बाद सड़क मार्ग से भांडेर पहुंचे।
इंदरगढ़ क्षेत्र के आमावली गांव के लोगों के लिए सड़क की सुविधा न होने से बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।
एक और जहां प्रदेश सरकार हर गांव को सड़क व बिजली देने का दावा करती है, तो वहीं दूसरी ओर जिले में अमावली ऐसा भी एक गांव है जहां के लोग आज भी वाहनों से कहीं जाने के लिए तरसते हैं। इतना ही नहीं, मेहोना जाट में अमावली के बीच रास्ता इतना खराब है कि लोगों को पैदल चलना भी मुश्किल हो जाता है। चाहे फिर प्रसव के लिए जाने वाली महिलाएं हों या फिर स्कूल जाने वाले बच्चे, सभी को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कामद रोड से अमावली वाहन तो पहुंचे ही नहीं थे। प्रदेश सरकार की मुख्यमंत्री सड़क योजना के तहत यूं तो हर गांव तक सड़क पहुंचने का लक्ष्य है, पर इंदरगढ़ क्षेत्र के अमावली गांव को अभिशाप है कि यहां के मरीजों को भी अगर अस्पताल जाना है तो या तो कंधे पर जाना पड़ेगा या फिर इलाज ही नहीं होगा। वजह साफ है कि महीनों जाट गांव तक तो वाहन है, पर अमावली पहुंचने के रास्ते खराब होने के कारण यहां वाहन नहीं पहुंच पाते। एक रास्ता कुंठौदा होते हुए पर यहाँ रास्ते में नहर का पानी भर जाता है, इसलिए दोनों रास्तों पर वाहनों का पहुंचना संभव नहीं हो पाता।
सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह के 351वें प्रकाश उत्सव के उपलक्ष्य में आयोजित किए जा रहे कार्यक्रमों की श्रृंखला में बुधवार को सिख समुदाय द्वारा यहां श्योपुर गुरुद्वारा में प्रकाश पर्व श्रद्धा व उल्लास के साथ मनाया गया।
इस अवसर पर दीवान सजाया गया, जहां सिख संगत की उमड़ती भीड़ ने श्रद्धा भाव से दीवान पर मत्था टेक कर सुख समृद्धि के लिए अरदास की। गुरु गोविंद सिंह जयंती के उपलक्ष्य में गुरुद्वारे में आयोजित प्रकाश पर्व की शुरुआत परंपरागत तरीके से हुई, जिसमें गुरुद्वारा परिसर में दीवान सजाया गया, जिसमें बाहर से आए रागी जातियों ने शब्द कीर्तन से गुरु का गुणगान किया। शब्द कीर्तन के संगतों ने भी साथ दिया और गुरु गोविंद सिंह के प्रति श्रद्धा भाव प्रकट किया। इस दौरान समूचा पंडाल पुरुष और महिलाओं से खचाखच भरा था। यही नहीं, सुबह से ही प्रारंभ हुए प्रकाश पर्व में दिन भर में सिख समुदाय के लोगों की आवाजाही बनी रही। गुरु गोविंद सिंह को प्रकाशोत्सव के मौके पर ही यहां गुरुद्वारा परिसर में गुरु का अटूट लंगर बरता गया, जिसमें हजारों श्रद्धालुओं ने प्रसादी पाई। लंगर के दौरान श्रद्धालु महिलाएं प्रसादी बनाने की सेवा में जुटी हुई थीं तो पुरुष परोसने में लगे हुए थे। दिन भर चले लंगर में जिले भर के विभिन्न क्षेत्रों से आए सिख समुदाय के हजारों लोगों ने अमीर और गरीब का अंतर किए बिना एक ही पंगत में बैठकर प्रसादी पाई।
कड़ाके की ठंड में जहां पशु पक्षी भी आसरा ढूंढते हैं, वहीं श्योपुर में लगभग 2 सैकड़ा परिवार तो खुले आसमां में गुजर बसर कर रहे हैं।
कुछ लोग पड़ोसियों और रिश्तेदारों के घरौंदों में भी सिर छुपाने को मजबूर हैं। जी हाँ, कुछ यही हाल है प्रधानमंत्री की आवास योजना का। श्योपुर शहर में जहां दूसरी किस्त के इंतजार में हितग्राहियों के आवास अधूरे पड़े हैं, स्थिति यह है कि योजना में शहर में 2 सैकड़ा से अधिक हितग्राहियों ने नए आवास की आस में अपना पुराना घरौंदा तोड़कर काम शुरू करा, लेकिन अब दूसरी किस्त की राशि नहीं मिलने से निर्माण आगे नहीं बढ़ पा रहा है। लिहाजा ये परिवार झोपड़ी से गुजर बसर करने को मजबूर है। हालांकि नपा प्रशासन जल्द ही दूसरी किस्त डाले जाने की बात करता है, लेकिन अभी तक बीते 2 से 3 माह में अधूरे पड़े आवासों के हितग्राहियों की सुध लेने नपा के अफसर भी नहीं पहुंच रहे। उल्लेखनीय है कि जिनके कच्चे मकान हैं या झोपड़ी में रह रहे हैं, उन्हें उनके ही स्थान पर घर बनाने को 2,40,000 रुपए दिए जाने हैं, जिसमें 4 किस्तों में 40,000, 60,000, 1 लाख और 40,000 के रूप में अलग अलग स्तर पर मिलेंगे।
जिले के पिछोर स्थित भोती कस्बे में विनोद सेठ की नई किराना दुकान गहोर ड्रेसर्स में बुधवार गुरुवार की रात आग लगने से 3 मंजिल बनी दुकान का पूरा सामान जलकर खाक हो गया।
जिले के पिछोर स्थित भौती कस्बे में विनोद सेठ की नई किराना दुकान गहोई ट्रेडर्स में बुधवार गुरुवार की रात्रि आग लगने से 3 मंजिल बनी दुकान का पूरा सामान जलकर खाक हो गया। इसके अलावा भवन भी क्षतिग्रस्त हो गया। आगजनी में करीब 30 लाख के ऊपर की क्षति बताई जा रही है। आगजनी की खबर अल सुबह करीब 3 बजे लगी तो पुलिस ने पिछोर और शिवपुरी से फायर ब्रिगेड को बुलाया और जैसे तैसे 4 घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया,
शिवपुरी जिले के कोलारस थाना अंतर्गत लुकवासा कस्बे में बुधवार को दो युवकों द्वारा शराबबंदी तोड़ने पर समाज की महिलाओं ने उनका अर्ध मुंडन कर दिया।
जिसके बाद उक्त दोनों युवक किसी तरह महिलाओं के चुंगल से छूटकर भाग गए। गौरतलब है कि मंगलवार को ही आदिवासी समाज की एक बैठक स्थानीय मंदिर प्रांगण में रखी गई थी, जिसमें समाज के सभी लोगों के अलावा महिलाएं भी मौजूद थी। बैठक के पश्चात सामूहिक रूप से शराबबंदी का निर्णय लिया गया। साथ ही यह नियम तोड़ने पर पहली बार में मुंडन कराने तथा दूसरी बार 12,000 का अर्थदंड सुनिश्चित किया गया था, जिसके तहत बुधवार को जो युवक शराबबंदी तोड़ते मिले उनके समाज की महिलाओं ने अर्धमुंडन किया तथा पिटाई भी लगाई। महिलाओं का कहना है कि बुधवार को शराबबंदी तोड़ने वाले दो युवक को पहले जमकर पीटा, फिर अर्धमुंडन किया गया। महिलाओं ने स्पष्ट रूप से कहा कि चाहे हमारा पति हो या जेठ या अन्य कोई भी व्यक्ति शराब पीता है तो उसका यही हाल करेंगे। पिटाई के पश्चात मुंडन, फिर जूते चप्पलों की माला पहनाकर गधे पर बिठाकर पूरे कस्बे में घुमाएंगे। शराबबंदी तोड़ने वाले युवकों के नाम धनीराम आदिवासी हैं।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
विपक्षी कुछ भी कहें, हम कहते हैं सारे मतभेद भुलाएं। सेना भर्ती में जा रहे युवकों को बोगियों पर जबरन कब्जा, जवानों ने खदेड़ा। 15,000 का इनाम दबोचा। एक ही रात में खेतों से चुराए गए 5 वाटर पंप बरामद। शोक जताने पहुंचे सीएम, पत्नी ने की पीठ में पूजा।
कल फिर मिलेंगे इसी चैनल पर इसी समय, तब तक के लिए नमस्कार।